ETA की क्या Full form होती है और ETA का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। ETA की Full form होती है एस्टिमेटेड टाइम ऑफ अराइवल या एक्सपेक्टेड टाइम ऑफ अराइवल, यानी कि आगमन का अनुमानित समय, यानी कि किसी भी चीज़ के पहुंचने का या आने का जो एक एस्टिमेटेड टाइम होता है, यानी कि एक अनुमान लगाया जाता है कि ये गाड़ी या ये जहाज़ या ये व्यक्ति या ये पार्सल इस समय पहुंच जाएगा, तो उसको हम उसका ETA कहते हैं, यानी कि एस्टिमेटेड टाइम ऑफ अराइवल या एक्सपेक्टेड टाइम ऑफ अराइवल। यानी कि मान लीजिए आपने कोई ऑर्डर किया किसी वेबसाइट से और उस पर आपको ETA लिखा हुआ आ रहा है, तो इसका मतलब कि एक्सपेक्टेड टाइम ये है, यानी कि सब कुछ ठीक ठाक रहा, तय समय से तय चीज़ें तय कार्यक्रम के अनुसार हुई तो इस समय तक पहुंच जाएगा। पर किसी भी चीज़ का हम आने का एग्जैक्ट टाइम नहीं बता सकते हैं, हो सकता है कोई दुर्घटना हो जाए या हो सकता है कोई इमरजेंसी हो जाए, तो उसकी वजह से उसमें टाइम कम या ज़्यादा हो सकता है। तो इसीलिए हर चीज़ का फिक्स्ड टाइम नहीं आप बता सकते, इसलिए एस्टिमेटेड टाइम बता सकते हैं कि लगभग इस समय ये चीज़ वहाँ पहुँच जानी चाहिए, तो उसी को ETA कहा जाता है। और इसकी दो Full form बन सकती हैं, एस्टिमेटेड टाइम ऑफ अराइवल या एक्सपेक्टेड टाइम ऑफ अराइवल।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।